तो दोस्तो आज आपके लिए लेकर आया हूँ ये वाले wireless earphone जो की OnePlus के Z2 हैं और ये महज एक earphone नहीं है ये earphone के बाफ हैं क्योंकि ये 1 गंटे नहीं, 2 गंटे नहीं, 5 गंटे नहीं, 10 गंटे नहीं, पूरे 30 गंटे का बेटरी backup है इसके अंदर आपको यहां मिलने वाल है जी जो मैंने इसको अनुभव किया है, जो मैंने इसको यूज किया है, वो बाते आपके साथ वो शेयर करूँगा, अगर आप भी एक wireless Bluetooth वाला earphone पर्चेज करने जा रहे हैं, तो यह एक बार ये देख लीजेगा, फिर आप खुद है वो तसली कर लीजेगा, नमस्कार दोस्तो मैं हूँ विजेंदर सिंग और आप देख रहे हैं टेकनिकल नुनिया जी, तो दोस्तो सबसे पहले तो इसकी एक नॉर्मल सी एन्वोक्सिंग आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, हाला कि मैं इसकी पहले ही एन्वोक्सिंग कर चुका हूँ, क्योंकि पिछले 5 दिन से मै लगातार इसको यूज कर रहा हूँ, और यूज करने के बाद इस तरह की एन्वोक्सिंग है, वो आपके सामने आते है, यह देखी, यह हमारी एन्वोक्सिंग है, इसको मैंने यूज कर लिया है, इसको गले में लटकाते हैं, और फिर भी आपको एन्वोक्सिंग की आपको मिल जाते हैं आपके प्यारे प्यारे ये wireless earphone और देखिए दोस्तों जब आप ये डबा पर्चेज करके ले के आते हैं तो सबसे उपर आपको यहां पर देखने को मिल जाता है OnePlus Bloods Wireless Z2 और एक तरफ यहां पर OnePlus की ब्रांडिंग है और बाकी कुछ ने इसकी फोटू है और पीछे इसके बारे में दे रखा जो कि अभी आपको मैं बता देता हूं जब आप इसी उपन करते हो तो भियाब प्यारा प्यारा आपका ये इयरफब मिल जाता है इसको अपन साइड में रखते हैं वौक mainly यहां पर देकते हैं क्या पनियएपाप kendi.. जो कि इसको चार्ज करने वाली है और इसी के साथ यहां पे जो बट्स की जो फोम है वो भी आपको यहां पे मिल जाती है और साथ-साथ में कुम-कुम पत्री मिल जाती है कार्ड आपको यहां पे मिल जाता है इनका मेंबर बनने के लिए वेबसाइट पे विजिट करके मेंब और राइट देखें, तो मुझे तो खास तोर पर पता नहीं चल रहा है, इसका कोई फरक नहीं पड़ता है, कि इसको लेप्ट में रखें, या इसको राइट में पहने, दोनों की डिजैन लगबग एक जैसी से मुझे यहां पर लग रही है, कोई बात नहीं है, और यहां पर पर दाते ह। धायों दो बाते हो, निक्ट कर सकते हो, थीन बार दबाते हो, तो आप पीछे हो elग चल जाते हो, और यहां पे एक छोटी सी हाट्टिंग आती है, जहां आप आपको पता लग जाता है, कि फोन के साथ कनेक्ट हुआ है, क्नेक्ट हूआ है, और यहां पर एख देखिए आपको एक microphone है और साथ में यहां पर C-type है वह भी आपको मिल जाती है चार्ज करने के लिए और दूसरी तरफ देखिए इसमें कुछ भी नहीं है यहां पर के ओल इसका मतलब है कि आपकी battery है यहां पर खराब नहीं होने वाली है आपका power बचने वाला है और यहां पर देखिए एक neck band दे रखाए ठीक है और neck band भी देखिए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है लचिला है flexible है और यहां पर इसकी quality है वो भी मुझे अच्छी लग रही है इत 10 मिन्ट चार्ज करते हो भी यह तो भी यह 20 गंटे का आपको battery backup मिलने वाला है fully कैसे भी आप song सुनो किसी तरह से नो full volume में मिल सकते हो इसके लाव यह यह आप इसे 100% charge कर लेते हो और 50% volume के साथ अगर आप music सुनते हो तो भी यह 30 गंटे का battery backup वो आपको मिल जाते है और इसक बेस पसंद है तो भी यह इसके अंदर powerful base है आपको मिल जाते है और इसके साथ भी है यह waterproof ही है इसके अदर आपको IP 55P की है वो मामला है वो मिल जाता है तो पानी में भी यह जल्दी से भाग के वो खड़ाब नहीं होते है अराम से आपका काम हो चल जाता है अब इसका मैं मे का लेता हूं यहाँ पर एक बार और proof आपको दिखा देता हूं देखिए जैसे अगर आपको इसको mobile के साथ connect करना है तो Bluetooth आप ओन किजेगा direct है यह connect हो जाएगा और इसकी connectivity बहुत ही आसान और super fast है तुरंत ही यह connect हो जाता है मैंने बहुत सारी earphone यूज किये है उनकी connectivity में प्रोब्लम रहती है इस परकार की कोई प्रोब्लम नहीं मिलिए अगर मैं यहाँ पर इसकी connectivity आपको यहाँ पर दिखा हूं दोस्तों एक बार मैं setting है वो अपने mobile के open कर लेता हूं यहाँ और देखिए मैंने इसको charge किया दोस्तों मैंने लगातार 5 इन से मैं इसको use कर रहा ह अगर आज की बात बता हूं जब मैं यह वीडियो मैं बना रहा हूं तो सुबह साड़े साथ बजे मैंने इसको own किया था और साड़े साथ बजे own करने के बाद पूरे दिन मैंने इसमें music है वो चालू रखा और जब मेरे पास कोई phone आए तो देखिए phone मैंने उठाए बात भी मैंने की तब भी इसकी जो बेटरी विया फिलहाल यहां पर देखिए 90% आपको बेटरी वो देखने को मिल जाती प्रूफ आपको अभी मैं दिखा देता हूं यहां पर अपने मोबायल के साथ मैंने यहां पर connect कर रखा है क्योंकि यह यह जो magnet चिक पक जाती है तो दिख प्रमोसन नहीं कर रहा हूं मैंने इसको फिर चार्ज किया था और तकरीबन इसकी 20% बेटरी जब बची थी तो अगले 20 मिन्ट मैंने लगाया अलागे बीच में नहीं देखा 20 मिन्ट बाद मैंने देखा तो भी इसकी बेटरी वो 100% चार्ज हो गयी तो मोबाइल वाले चार्जर से मैंने यहाँ पर चार्ज किया था और यह देखिए music के शोकिन हो तो music में भी इसका आनन्द आता है और यहाँ पर आपको मैं music हो शुना देता हूँ यहाँ पर एक प्यारा प्यारी मेरी धुन है और यह धुन आपको मैं यहाँ पर सुनाता हूँ connect मैंने यहाँ पर कर लिया है और मैं सुन लेता हूँ अब देखिए इसकी मैं volume है यहां से अपने mobile से ज़्यादा कर लेता हूँ आप अपने यहां से कर लिजेगा कोई दिक्कत नहीं है यहां पर मैंने यहां पर कर लिए इसकी volume मैं आपको दिखाता हूँ या फिर सुनाता हूँ सुनिएगा मैं यहां पर इसकी जो audio है उसमें किसी परकार की कोई editing नहीं करूँगा जैसे यह वैसी वैसी आपको यहां पर हमें सुनाओंगा आप फिर से सुनिएगा और देखिए यहां पर लगाओ इसके आवाज मेरे कानों तक आ रही है और जब मैं इसको यहां पर देखिए लगाता हूँ यहां पर तो मुझे बाहर का कुछ यहां पर सुनाई नहीं देता है आपको इसके अंदर वो मिल जाती है बाहर की चोटी मोटी बाते आपको नहीं सुनाती है और देखिए भीहां मैं तो फाइनली आपको यही कहूँगा कि अगर आप कोई भी वायरलेस ब्लुटूथ अगर आप यह फोन पर्चेज करने जाते हो तो भीहां आप यह करोगे मेंगा वाला एक बार आप पर्चेज कर लिजेग और वैसे भी कोई ज्यादा मेंगा नहीं है क्योंकि दोस्तों मैंने यहां पर 500 रुपे से लेके 1500 रुपे तक की एरफोन है वो पर्चेज की लेकिन दोस्तों किसी में वह मज़ा नहीं है जो इन एरफोन के अंदर क्योंकि इसका बैटरी बेक अब मुझे बहुत ही शांदार लगा है और इसकी जो बेस है वो भी मुझे बहुत ही अच्छे लगे अगर आप ओनलाइन गेम खेलते हो न तो भी आ उसके अंदर भी जो साउंड हो तुरंत आ जाता है क्योंकि मैंने गेम खेलके भी इसके राजाता है क्योंकि जो प्लेयर है सामने वाला वो बोल जाता है और इसके आवाज हमारे पास कई बार या कई देर बाद में सुनाए देती है जो नर्मल येरफोन होते हैं लेकिन भी इसकी तुरं टकाटक जैसे मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ केमरे इस तक मेरी आवाज य यह एक होगा कि आप इसे बिना सोचे समझे पर्चेज है वो कर लीजेगा और देखे एक खास बात आपको बताओं वन प्लस वालों ने ये तीन साल बाद में लॉंच किये हैं पहले जो मोडल था वो जेड था अब इसका जेड टू है वो रख दिया है अलांकि कोई खास इसम स्क्रिप्स में मिल जाएगा तो दोस्तों फाइनली मैं यह कहूंगा यह है वायरलेस ब्लुटूथ इयरफोन जाओ पर्चेज करो मर्जी आपकी है मेरा रिवीव मैं ने आपको दे दिया कैसा लगा कमेंट करके आप बता सकते हैं जो साथी चैनल पर पहली बार रहे हैं औ और हवी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लिजेगा बेल आकिन दबा के ओल नोटिफिकेशन उसे भी ओन कर लिजेगा वीडियो आपको मिलते रहेंगे मिलते हैं फ्रेंट से लिए एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद जै भारत